Hello students, Hindi online classes में आपका स्वागत है। हमारा आज का टॉपिक है संज्ञा किसे कहते हैं तथा इसके भेद। संज्ञा के संदर्भ में यह परिभाषा दी गई है। संसार के किसी भी प्राणी, वस्तु, स्थान, जाति या भाव आदि नाम को संज्ञा कहते हैं। जैसे कि दिल्ली, रमेश, जानवर, खुशी, गोरा, काला इत्यादि, ये सभी किसके अंतर्गत आते हैं? तो संज्ञा के नाम के अंतर्गत आते हैं, संज्ञा के अंतर्गत आते हैं। तो संज्ञा के कितने भेद हैं? संज्ञा के पाँच भेद हैं। व्यक्तिवाचक संज्ञा, जातिवाचक संज्ञा, भाववाचक संज्ञा, द्रव्यवाचक संज्ञा और अंतिम है समूहवाचक संज्ञा। तो आइए देखते हैं। व्यक्तिवाचक संज्ञा, जिन शब्दों से किसी विशेष व्यक्ति, विशेष प्राणी, विशेष स्थान या किसी विशेष वस्तु का बोध हो, उन्हें व्यक्तिवाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे रमेश, आप देख रहे होंगे मैंने पहले से एक नाम लिख के रखा है। यह रमेश क्या है? तो विशेष व्यक्ति का नाम है। इसी तरह हो सकता है दिल्ली, दिल्ली क्या है? विशेष शहर का नाम है। उसी तरह अगर मैंने एक नाम लिया लोक भारती, तो लोक भारती किसका नाम है? हिंदी पुस्तक का नाम है। इत्यादि इसी तरह के जितने भी खास नाम होते हैं वो किसके अंतर्गत आते हैं? तो व्यक्तिवाचक संज्ञा के अंतर्गत आते हैं। अगला देखते हैं जातिवाचक संज्ञा। जातिवाचक संज्ञा के अंतर्गत हम देखेंगे कि ऐसे शब्द होते हैं जो कि किसी एक खास का ना हो के संपूर्ण जाति का बोध कराते हैं। जैसे कि आप देख सकते हो कि उसके संदर्भ में जो एक परिभाषा दी गई है, जो शब्द एक ही जाति के विभिन्न व्यक्तियों, प्राणियों, स्थानों एवं वस्तुओं का बोध कराती है, उन्हें जातिवाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे कि एक नाम मैंने लिया है हाथी। हाथी बहुत प्रकार के होते हैं, सफ़ेद हाथी, काला हाथी इत्यादि बहुत सारे होते हैं। उसके बाद ये तो हाथी किसके अंतर्गत आया? प्राणी के अंतर्गत आया। मनुष्य, मनुष्य के भी बहुत सारे प्रकार हैं, वो भी प्राणी के अंतर्गत आएगा। दूसरा है स्थान, जैसे शहर, शहर में बहुत सारे नाम हैं, दिल्ली भी शहर है, बम्बई भी शहर है, हरियाणा भी शहर है इत्यादि जितने भी नाम हैं वो किसके अंतर्गत आते हैं? तो स्थान शहरों के अंतर्गत आते हैं। अगला है वस्तु। वस्तु में हम देखेंगे बहुत सारे ऐसे नाम हो सकते हैं जो वस्तु के अंतर्गत आते हैं, पूरी जाति का बोध कराते हैं। जैसे किताब, किताब पूरी जाति का बोध करा रहा है, उसमें कोई खास एक नाम मैंने नहीं कहा। उसमें हिंदी की पुस्तक हो सकती है, विज्ञान की हो सकती है, अंग्रेजी की हो सकती है, इत्यादि बहुत सारे हो सकते हैं। तो किताब क्या है? वस्तु के अंतर्गत आता है। तो हम जातिवाचक के सम, जातिवाचक संज्ञा के संदर्भ में जानेंगे। वह नाम या वह शब्द जो संपूर्ण जाति का बोध कराता है, उन्हें जातिवाचक संज्ञा कहते हैं। अगला देखते हैं भाववाचक संज्ञा। भाववाचक संज्ञा वो शब्द कहलाते हैं जो शब्द गुण, गुण, कर्म, दशा, अवस्था, भाव आदि का बोध कराए, उन्हें भाववाचक संज्ञा कहते हैं। पहले से मैंने एक शब्द लिखा है चोरी। चोरी किसके अंतर्गत आता है? तो भाववाचक संज्ञा के अंतर्गत आता है। इसकी एक मैं सरल परिभाषा आपको मौखिक रूप से देना चाहूँगी कि ऐसे कोई भी शब्द जिनको हम सिर्फ महसूस कर सकते हैं, जिसको हम देख नहीं सकते हैं, जिसका कोई आकार नहीं होता, वो किसके अंतर्गत आते हैं? भाववाचक संज्ञा के अंतर्गत आते हैं। जैसे चोरी, खुशी, गम, दुख इत्यादि की ये किसके अंतर्गत आते हैं? तो भाववाचक संज्ञा के अंतर्गत आते हैं। इनको हम सिर्फ महसूस कर सकते हैं, फील कर सकते हैं, इसको हम दिखा नहीं सकते, इसे कोई देख नहीं सकता। तो ये किसके अंतर्गत आए? भाववाचक संज्ञा के अंतर्गत आए। अगला हमारा है द्रव्यवाचक संज्ञा। द्रव्यवाचक संज्ञा वो शब्द कहलाते हैं जिन संज्ञा शब्दों से किसी पदार्थ या धातु का बोध हो, उन्हें द्रव्यवाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे दूध, घी, गेहूं, सोना, चांदी, ऊन, पानी आदि द्रव्यवाचक संज्ञा के अंतर्गत आते हैं। तो ये नाम जो कि दिए गए हैं वो द्रव्यवाचक संज्ञा के अंतर्गत आते हैं। वो कुछ पेयजल भी हो सकते हैं, मतलब जो लिक्विड होते हैं, कुछ ठोस भी हो सकते हैं, धातु के रूप में भी हो सकते हैं, और कुछ खाद्य पदार्थ भी होते हैं, जैसे कि आटा, शक्कर इत्यादि जो नाम है वो द्रव्यवाचक संज्ञा के अंतर्गत ही आते हैं। अगला हमारा है वह है समूहवाचक संज्ञा। समूह का अर्थ ही होता है ग्रुप, ये चीज़ याद रखिए। ऐसे नाम जो किसी एक, किसी खास एक का ना हो के संपूर्ण जाति का या ग्रुप का बोध कराते हैं, उन्हें यहाँ पे समूहवाचक कहा गया है। जहाँ पूरी भीड़ का जिक्र हो, उस चीज़ का पूरे ग्रुप का जिक्र हो, उसे समूहवाचक कहते हैं। जैसे कि भीड़, मेला, कक्षा, समिति, झुंड या समूह। ये इसके संदर्भ में, समूहवाचक संदर्भ में जो परिभाषा दी गई उसे पहले देखते हैं। जो शब्द किसी समूह या समुदाय का बोध कराते हैं उन्हें समूहवाचक संज्ञा कहते हैं। वही बात है जो को, कोई किसी खास नाम को ना कह के संपूर्ण जहाँ पूरी भीड़ का बोध कराए, पूरे झुंड का बोध कराए, उसे समूहवाचक कहते हैं। जैसे कि भीड़, भीड़ में क्या है? मनुष्य का भीड़ हो सकता है। मेला में क्या है? तो वहाँ भी भीड़ है, वहाँ भी मनुष्य का भीड़ है। कक्षा, कक्षा में क्या है? तो विद्यार्थी हैं, बहुत सारे विद्यार्थी हैं। समिति, समिति में भी बहुत सारी भीड़ होती है मनुष्यों का। झुंड, झुंड में क्या हो सकता है? शेरों का झुंड, बकरियों का झुंड, भैंसों का झुंड, ये पूरे भीड़ का जिक्र करते हैं, इसे समूहवाचक संज्ञा कहते हैं। तो आज हम लोगों ने विद्यार्थियों देखा कि संज्ञा किसे कहते हैं तथा इसके विभिन्न भेद उदाहरण सहित। तो इस वीडियो को ध्यान से देखिए और इससे संबंधित जितने प्रश्न हैं उनको आप आसानी से बना सकते हैं। अब अगले वीडियो में हम सर्वनाम किसे कहते हैं तथा उसके भेद के बारे में जानेंगे। चलिए, thank you.